Hello friends, welcome to my channel nursing study. तो आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे individual की यूनिट। तो हम तीन टॉपिक इसमें कवर कर चुके हैं। हमारा लास्ट टॉपिक रहता है राइट एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो आज की वीडियो में हम इसे फिनिश करेंगे। इसके बाद हमारी ये यूनिट individual जो है कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम राइट्स डिस्कस करते हैं कि हर एक individual के क्या-क्या राइट्स हैं, यानी कि क्या-क्या अधिकार हैं इस सोसाइटी में, इस कम्युनिटी में हर एक पर्सन के। ठीक है, rights are those freedom which are essential for personal good as well as for community. तो राइट्स क्या है, एक फ्रीडम है, यानी कि हर एक individual, हर एक इकलौते पर्सन की आज़ादी है, ठीक है, जो कि हर एक पर्सन के लिए ज़रूरी है। ठीक है, हर एक पर्सन के लिए ज़रूरी है और हर एक कम्युनिटी के लिए ज़रूरी है। Fundamental right is a charter of the right contain in the constitution of India. और जो हमारे, हम इन्हें क्या बोलते हैं, फंडामेंटल्स राइट बोलते हैं। ठीक है, और जो आते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर आते हैं। ठीक है, seven fundamental right of an individual recognise by the constitution are, और सेवन फंडामेंटल, सात फंडामेंटल राइट है जो हर एक individual के लिए है। ठीक है, जिसमें आता है right of equality, right of freedom, right to freedom for exploitation, right to freedom of religion, culture and education right, right to constitutional remedies, the right of property. तो ये सेवन राइट्स हैं जो हर एक individual के लिए, यानी कि हर एक पर्सन के लिए इसेंशियल है, यानी कि बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले हम सबसे पहले फर्स्ट डिस्कस करते हैं right to equality. Right to equality means समानता का अधिकार, यानी कि हर एक पर्सन को एक समान समझा जाए। The state shall not discriminate against any citizen on the ground of religion, race, caste, sex, place of birth, यानी कि स्टेट को किसी भी पर्सन से किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव नहीं करना चाहिए। ठीक है, चाहे वो रिलीजन से हो या रेस से हो या फिर वो किसी कास्ट से बिलोंग करता हो, ठीक है, या फिर सेक्स से या फिर प्लेस ऑफ बर्थ की उसने कहाँ से जन्म लिया, कौन सी जगह पर जन्म लिया है, तो वो स्टेट जो है उस पर्सन से किसी भी तरह से इन चीज़ों से भेदभाव ना करे। ठीक है, there shall be equality of opportunity for all citizen in matter relating to, यानी कि उन्हें हर तरह की अपॉर्चुनिटी मिले, यानी कि उनको साथ किसी भी तरह का कोई भेदभाव ना हो। जैसे बाकी सिटीज़न को जो है अपॉर्चुनिटी मिल रही है वैसे ही उनको भी ये अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। एम्प्लॉयमेंट और appointment at any office under state, यानी कि जैसे कि अगर अ, कोई जॉब है, ठीक है, यानी कि उनको भी हर एक पर्सन को समान अधिकार मिलना चाहिए किसी भी अ, जो है कंपनी में जॉब करना, किसी भी अपॉइंटमेंट लेना कहीं पर भी, तो उनको सबको एक समान समझा जाना चाहिए, किसी भी तरह का उनके साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए।
उसके बाद आता है राइट टू फ्रीडम, यानी कि आज़ादी, to freedom to speech and expression, यानी कि उसको खुद अपने विचार रखने, ठीक है, उसको सच बोलने का अधिकार होना चाहिए, कुछ भी बोल सके वो, ठीक है, अपने विचार रख सके, इसकी उसको आज़ादी होनी चाहिए। To assemble peaceful and without arms, ठीक है, यानी कि वो शांति से अपने विचारों को सबके सामने रख सके, अपने जो है आज़ादी से स्पीच दे सके। टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियन, और वो अपना एक ग्रुप बना सके, वो एसोसिएशन बना सके, ठीक है, एक तरह की यूनियन बना सके। To to move freely with throughout the territory of India, और अपने फ्रीली यानी कि किसी भी uh, किसी भी तरह के भेदभाव से या किसी भी डर से, बिना किसी डर डर के आज़ादी से इंडिया में कहीं पर भी वो घूम सके, ठीक है। To reside and settle in any part of the territory of India, और इंडिया की टेरिटरी में किसी भी जगह पर वो अपनी इच्छा से कहीं पर भी वो सेटल हो सके, यानी कि वो रह सके, ठीक है। To practice any profession और कैरी एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और बिजनेस, और अपनी इच्छा से, ठीक है, बिना किसी भेदभाव के अपनी इच्छा से कोई भी प्रोफेशन यानी कि कोई भी वो काम कर सकता है, कोई भी ऑक्यूपेशन ले सकता है, कोई भी बिजनेस कर सके, ठीक है, यानी कि ये उसकी आज़ादी होनी चाहिए। Then third आता है हमारा cultural and education right. This right allow every citizen of India to have a culture and education up to where that person want, यानी कि उससे जो है इतनी आज़ादी होनी चाहिए कि पर्सन अपनी इच्छा से कोई भी कल्चर ले सकता है, कोई भी एजुकेशन कर सकता है, यानी कि उसको जो उसकी इच्छा होगी वो अपनी इच्छा से पढ़ाई कर सके, ठीक है। कोई अगर वो अपना कल्चर चेंज करना चाहता है या फिर नया कल्चर अपनाना चाहता है तो वो उसे अपनी आज़ादी से वो उसे अपना सके, ठीक है। No citizen shall be denied admission into any educational institution, यानी कि किसी भी सिटीजन को ये किसी भी मनाही नहीं होनी चाहिए, कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए कि वो जो किसी भी इंस्टीट्यूशन में जा कर के एडमिशन ले सकता है। यानी कि जैसे कि कोई स्टूडेंट जो है एक अपनी सिटी में, बर्थ सिटी में, बर्थ प्लेस में रह रहा है, ठीक है, लेकिन वो अपनी अच्छी स्टडी के लिए किसी दूसरी सिटी में जाना चाह रहा है, तो उसको ये आज़ादी होनी चाहिए कि वो दूसरी सिटी में जा कर के पढ़ाई कर सके, एडमिशन ले सके इंस्टीट्यूशन में। Maintained by the state or receiving aid out of the state fund or on ground only on religion, race, caste, language or any of them. और जो भी स्टेट की तरफ से उनको फंड दिया जाता है, ठीक है, यानी कि हर एक पर्सन को वो फंड मिलना चाहिए बिना किसी भेदभाव के, बिना किसी रिलीजन के भेदभाव के, कास्ट के, लैंग्वेज के, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि उनके साथ किसी भी तरह का कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए, उनको आज़ादी मिलनी चाहिए, यानी कि उनको जो है कहीं पर भी वो अपना कल्चर जो चेंज करना चाहें तो वो चेंज कर सकें, ठीक है, अगर वो जो पढ़ना चाहें वो पढ़ सकते हैं, कहीं पर भी जा कर के वो पढ़ सकते हैं, तो उनको ये आज़ादी मिलनी चाहिए, ठीक है।
All minorities were based on religion or language shall have the right to establish and administrate educational institution of their choice. ठीक है, जो माइनॉरिटीज़ होती हैं, ठीक है, रिलीजन या language shall be right to establish, यानी कि जो भी उनकी लैंग्वेज है, जो भी उनका रिलीजन है, उनको ये राइट होना चाहिए कि वो अपनी एजुकेशन कहीं पर भी चाहते हैं, जहाँ उनकी इच्छा है, ठीक है, जहाँ उनका मन है, जहाँ से वो पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो वो वहाँ पर अपनी आज़ादी से, अपनी इच्छा से वहाँ पर वो पढ़ सकते हैं, अपने चॉइस की स्टडी कर सकते हैं। ये उनको फ्रीडम होनी चाहिए, ये उनका राइट होना चाहिए। उसके बाद आता है right to freedom of religion, यानी कि उनको अपने धर्म की आज़ादी होनी चाहिए। This right allow Indian citizen to choose any religion that she he wants to choose, यानी कि उनको अगर कोई पर्सन जो है अपना रिलीजन चेंज करना चाहता है या फिर कोई नया धर्म अपनाना चाहता है तो उनको ये अलाउ करना चाहिए, उनको ये आज़ादी मिलनी चाहिए, ठीक है, यानी कि वो अपनी इच्छा से कोई भी धर्म अपना सकता है या कोई भी धर्म छोड़ सकता है, तो ये उनका राइट है, राइट टू फ्रीडम है, ठीक है। The right to freedom religion is a fundamental right guaranteed under article 25 of the constitution of India. ये जो राइट है, right to freedom of religion है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल है 25, उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ये मेंशन किया हुआ है कि हर एक पर्सन को ये राइट है कि वो अपनी इच्छा से कोई भी धर्म अपना सकता है या फिर कोई भी धर्म छोड़ सकता है, ठीक है। फिफ्थ है हमारा right against exploitation. The fundamental right is described in the constitution as, ये कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल नंबर 23 में दिखाया गया है, ठीक है। Prohibition of traffic in human being और फोर्स्ड लेबर, यानी कि इसमें क्या होता है, एक्सप्लोटेशन क्या होता है कि जैसे दुर्व्यवहार किया जाना, यानी कि जहाँ पर वो काम कर रहे हैं उनको साथ मारपीट हो रही है या किसी तरह का कोई दुर्व्यवहार हो रहा है, ठीक है, या फिर उनको ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा है, तो इनके खिलाफ एक आर्टिकल बना है 23, ठीक है, यानी कि उनको इन चीज़ों से आज़ादी मिली हुई है, ठीक है, यानी कि कोई भी पर्सन है उनको फोर्स लेबर नहीं बनाया जा सकता है, यानी कि उनको ज़बरदस्ती उनसे काम नहीं करवाया जा सकता है, ठीक है। ट्रैफिक इन ह्यूमन बींग्स और beggary and other similar form of force labour are prohibited, यानी कि ट्रैफिक इन ह्यूमन यानी कि लोगों को खरीद फरोख्त भी होती है, ठीक है, यानी कि उनको खरीद करके कहीं पर जो है बंधुआ बना करके काम करवाया जाता है, तो इसके ऊपर भी उसको मनाही है, ठीक है, उनको आज़ादी है। या फिर उन, आपने देखा होगा कई लोगों को जो है भीख मंगवाई जाती है, ठीक है, ये भी उनको बैन है, यानी कि ये भी उनको आज़ादी है, अधिकार है। या फिर उनसे ज़बरदस्ती काम नहीं करवाया जा सकता। And any contravention of this provision shall be offence punishable in accordance with law. अगर कोई इनके खिलाफ जाता है, यानी कि ये सब चीज़ें सुनने के बाद भी इस आर्टिकल के खिलाफ कोई जाता है, यानी कि कोई भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग करता है या फिर फोर्स लेबर करवाता है, तो उनको क्या है, पनिशमेंट दी जाएगी, ठीक है। ये लॉ बना हुआ है, अगर कोई ये आर्टिकल को नहीं मानता है तो उसको पनिशमेंट मिले मिलेगी, यानी कि कानूनी कार्रवाई उस, उसके ऊपर की जाएगी, ठीक है। आर्टिकल 24 में भी लिखा हुआ है इसमें prohibition of employment of children in factories, यानी कि जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो फैक्ट्रीज में काम करते हैं, ठीक है। अब क्या है, उन पर लॉ बना है कि ये छोटे बच्चे जो हैं, जो नाबालिग बच्चे होते हैं, उनको फैक्ट्री में काम नहीं करवाना है, ठीक है। No children below age of 24 shall be employed to वो to work in any factory. जिनकी एज 14 साल से कम है जिन बच्चों की, वो बच्चे जो है काम नहीं करेंगे, वो किसी भी फैक्ट्री में काम नहीं करेंगे, ठीक है। और माइन फैक्ट्री या फिर माइन में काम नहीं करेंगे। और engage in any other hazards employment, factory में तो क्या, अगर कहीं पर भी जो है 14 साल के बच्चे, 14 साल से कम उम्र के बच्चे जो है काम नहीं करेंगे, उनके लिए ये आर्टिकल बनाया गया है, यानी कि वो अपनी आज़ादी से खेल कूद सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। सिक्स्थ है हमारा right to constitutional remedies. The right of constitutional remedies allow Indian citizen to stand up for their right against any body, even government of India. तो इस कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है कि वो अपने राइट्स के लिए, अपने अधिकार के लिए गवर्नमेंट के खिलाफ खड़ा हो सकता है, ठीक है। यानी कि अगर वो किसी चीज़ से आज़ादी चाहता है या आ, कोई आ, जो है कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चाहता है किसी चीज़ को लेकर के, वो गवर्नमेंट के खिलाफ खड़ा हो सकता है, यानी कि वो अपनी आवाज़ उठा सकता है कि उसको इसके ऊपर जो है कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए कि सरकार इस आ, इस बात पर कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, ठीक है, इस पे हमारा अधिकार है, तो वो अपने लिए आवाज़ उठा सकता है। The right to move the Supreme Court by appropriate proceeding for the enforcement of the right conferred by this part. और अपने राइट्स के लिए वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, ठीक है, यानी कि उसके पास अप्रोप्रिएट प्रोसीडिंग जो है मटेरियल होना चाहिए, यानी कि उसके पास सही मुद्दा होना चाहिए जाने के लिए, ठीक है। The right guarantee by this article shall not be suspended except as otherwise provided by this constitution. Means एक बार जब जो है राइट्स बन जाते हैं या कॉन्स्टिट्यूशन बन जाता है तो उसको सस्पेंड करना, यानी कि उसको मना करना या फिर उसको रद्द करना काफ़ी मुश्किल होता है, जब तक कि उसको जो सही एविडेंस ना मिल जाए या फिर सही जो है उसको गलत ना माना जाए जब तक कि, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, यानी कि हर एक individual की उसकी फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या है।
इसमें फर्स्ट आ जाता है to abide by the constitution and respect its deal and institution, the national flag and the national anthem. तो हर एक पर्सन की जो इंडिया में रह रहा है या फिर जो भी अपनी कंट्री में रह रहा है, ठीक है, उसका जो फंडामेंटल राइट है अपने देश के प्रति क्या होना चाहिए कि वो अपने देश की रिस्पेक्ट करे, ठीक है, अपने आइडिया की रिस्पेक्ट करे, अपने इंस्टीट्यूशन की रिस्पेक्ट करे, ठीक है, नेशनल फ्लैग की यानी कि जो उनका तिरंगा जो झंडा है उनकी रिस्पेक्ट करे, ठीक है, नेशनल एंथम की रिस्पेक्ट करे वो, ठीक है। To cherish and follow the noble ideas which inspired our national struggle for the freedom, struggle for the freedom, यानी कि जिन्होंने हमारे देश के लिए फ्री, जो हमारे देश के फ्रीडम फाइटर थे उनकी रिस्पेक्ट करे, ठीक है, उनको फॉलो करे। Then to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, यानी कि वो जो जहाँ पर वो जिस देश में रह रहा है, ठीक है, जैसे इंडिया में रह रहा है तो वो वहाँ के जो यूनिटी है, ठीक है, या एकता समानता का अधिकार का पालन करे, उनको प्रोटेक्ट करे। To defend the country and render national services when called upon to do so, और अपने और अपने देश की रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहे, ठीक है, जब भी जो नेशनल सर्विसेज को उस पर्सन की ज़रूरत पड़े अपने देश की रक्षा के लिए, वो हमेशा उसके लिए तैयार रहे, ठीक है। To value and preserve rich heritage of our composite culture, और अब उसके जो कल्चर से रिलेटेड जो रिच हेरिटेज है, यानी कि पुरानी जो चीज़ें हैं जो उसके देश को दर्शाता है, ठीक है, उनको वो संभाल कर रखे, ठीक है, उनकी वैल्यू को जाने, उनको संभाल करके रखे। To promote harmony and spirit of common brotherhood amongst all the people of India, यानी कि हर एक को समान समझे, ठीक है, एक भाईचारे की भावना सब में बनी रहे। Of India transcending religion, linguistic and religion और the sectional diversity to the re renounce practical derogatory of the dignity, यानी कि सबको समान समझे, ठीक है, सब में भाईचारे की भावना हो, किसी भी तरह का कोई लैंग्वेज या फिर इस तरह का कोई भेदभाव ना हो, सब जो है रिलीजन लिंग्विस्टिक सब मिल करके सब जो है सबको समान समझे, एक तरह से कहने का मतलब यही है, ठीक है। उसके बाद सिक्स है to protect and improve the natural environment including the forest, lake, river and wildlife and to have compassion of the living, living culture. और जो उनके उसके आसपास का जो इन्वायरमेंट है, ठीक है, जहाँ पर वो रह रहा है उसको प्रोटेक्ट करना है, जैसे कि फॉरेस्ट यानी कि जो जंगल है उनको, जंगल में जो पेड़ पौधे हैं उनको ना काटा जाए, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट करना है। लेक, रिवर्स, ठीक है, जो वाइल्ड लाइफ है यानी कि जो भी जीव जंतु जो रहते हैं उनको सेव करना है, तो ये उसका एक फंडामेंटल राइट है। नंबर सेवन है इसमें To develop the scientific temper, humanism and spirit of inquiry and reform. और उसमें क्या है, एक साइंटिफिक टेम्पर होना चाहिए, उसमें एक ह्यूमैनिटी होनी चाहिए, ठीक है, यानी कि दयावानता, इस तरह से जो है उसकी भावनाएँ होनी चाहिए, ठीक है, स्पिरिट ऑफ इंक्वायर्ड होना चाहिए उसके अंदर, ठीक है। एट्थ है to safeguard public property and to abjure violence, यानी कि पब्लिक प्रॉपर्टी को वो सेफ रखे और uh, किसी तरह का कोई झगड़े वगैरह में इन्वॉल्व ना हो, शांति बनाए रखे। एंड टेंथ है इसमें to strive toward the excellence in all sphere of individual and collective activity so that the nation constantly rise to higher level of endeavour and achievement. और वो इतना पर्सन, हर एक individual जो है इतना एक्टिव होना चाहिए कि वो अपने देश की, देश को ऊंचाइयों तक पहुंचाने में अपना योगदान दे, ठीक है। जो भी देश में एक्टिविटी हो रही है उसमें एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट करे, ठीक है। अपने देश को हायर अचीवमेंट दिलाने के लिए जितना हो सके पॉसिबली हो सके उसको जो है उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो ये है इसके फंडामेंटल राइट। तो हमारे Rights And Responsibilities भी कंप्लीट हो गया है, तो हमारी यूनिट यहीं पर फिनिश होती है। इसके साथ हम जल्दी ही हमारी जो यूनिट है सोसाइटी Sociology की, वो जल्दी हम स्टार्ट करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये पूरा यूनिट अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आप इसको रीड कीजिए, समझिए और याद कीजिए और एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए। Have a good day guys.